जहां बॉलीवुड की मूवीज में खूबसूरत हेरोइंस ने अपनी खूबसूरती का जादू हर किसी पर बखूवी चलाया है वहीं उन्हीं बराबरी की टकर देने वाली अंग्रेजी आक्ट्रिस के किरदार में नजर आई अभिनेत्रियों ने भी अपनी एहम भूमिका से उन फिल्मों को सूपर हिट बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है इसलिए तो आज भी उनकी छवी लोगों के दिलों में जिन्दा है लेकिन दोस्तों आप उन अंग्रेजी आक्ट्रिस की प्रोफेशनल लाइफ से तो वाकिफ हैं पर क्या आप उनके रियल लाइफ बच्चों से मिले हैं कि आज वो कितने बच्चों की माँ है और उनके वो बच्चे क्या करते हैं अगर नहीं तो आज की इस वीडियो में हम आपको टॉप फाइब अंग्रेजी आक्रसेस के रियल लाइफ बच्चों से मिलवाएंगे तो फिर आईए जानते हैं उनके बारे में नमर एक पर हैं अमरिता सिंग साल 1993 में आई फिल्म रंग में इंदू मलहोतरा एक अंग्रेजी आक्रस के किरदार में अमरिता सिंग में खूब चारशान लगाये थे पर आज ये अपने दो बच्चों सारा अली खान और इब्राहिम अली खान की मा बन चुकी हैं जो की सैफ अली खान की पहली पतनी है आपको बता दे कि जहां सारा अली खान बॉली वुड की फेमस अक्रस है और उन्होंने अब तक अतरंगी रे जैसी 4-5 फिल्मों में काम करके अपनी मा का सरगर्व से उचा कर चुकी है वही इनका बेटा इब्राहिम अली खान अभी छोटा है और अपनी कॉलेज एजुकेशन पूरी कर रहा है और दिखने में इतना हैंडसम नजर आता है अमिर खान की सूपर हिट फिल्म लगान में गोरी मैम एलिजाबित रशेल की किरदार निभाने वाली आक्ट्रस रशेल शेली को शायद ही आप भूल पाए होंगे जो की फिल्म में आमिर खान को अपना दिल दे बैटी थी और गरीबों की मदद करती हुई नजर आई थी लेकिन वही गोरी मैम आज एक बेटे की मा है जो की काफी छोटा है इसी लिए ये उनका ध्यान अच्छे से रखती है अपनी जादतर फिल्मों में अंग्रेजी आक्रिस का किरदार हेलन लिूक ने निभाया था जो हमेशा नेगेटिव रोल में ही नजर आती थी पर इस बात की किसी को कानो कान खबर तक नहीं है कि ये एक टाइम पहले मितुन चकरवर्ती की वाइफ रह चुकी है जिनसे इन्हें कोई बच्चा नहीं है और आज ये उनसे तलाक लेकर सिंगल लाइफ स्पेंड कर रही है आई और सिंगिस ब्लिंग जैसी फिल्मों में काम करने वाली होट आक्ट्रस एमी जैक्सन को तो आप अच्छे से जानते ही होंगे पर शायद आप ये नहीं जानते कि आज ये एक बच्चे की मा है जिसका नाम एड्रुस जैक्स है जो की काफी क्यूट दिखाई देता है औ और विदेशी फिल्मों वीर में अपने अक्टिंग करियर की शुरुवात करने वाली जरीन खान की अभी शादी नहीं हुई है और ना ही वो किसी को डेट कर रही है इसलिए आज इनका कोई भी बच्चा नहीं है वेल दोस्तों आप इन अक्टिंग में से किसके बच्चे को मिलकर जादा खुश है आप हमें उस अक्टिंग का नाम कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही ऐसी तमाम ख़बरें पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले